उन्होंने देश की सेवा करते हुए अपने प्राण न्योचावर किये हैं। दुख की इस गड़ी में, मेरी और हर भार्पिय की सम्वेदनाएं उनके परिवार के साथ है। इस हमले की वज़े से, देश में जितना आक्रोश है, लोगों का खून खौल रहा है, ये मैं भली भाती समझ पा रहा हूँ। इस समय जो देश की अपेक्षाएं हैं, कुछ कर गुजरने की भावनाएं हैं, वो भी स्वाभाविक है। हमारे सुरक्षाबलों को पूर्ण स्वतंत्रता दे दी गई है। हमें अपने सैनिकों के शावरिय पर, उनकी बहदूरी पर पूरा भरोसा है। मुझे पुरा भरोसा है कि देश भक्ती के रंग में रंगे लोग, सही जानकारिया भी हमारी एजन्सियों तक पहुँचाएंगे, ताकि आतन को कुछलने में हमारी लड़ाई और तेज हो सके। मैं आतकी संगढ़नों को और उनके सरपरस्टों को कहना चाहता हूँ कि वे बहुत बड़ी गल्टी कर चुके हैं। बहुत बड़ी कीमत उनको चुकानी पड़ेगी। मैं देश को भरोसा देता हूँ कि हमले के पीछे जो ताकते हैं, इस हमले के पी जो भी गुनेगार हैं, उनके किये की सजा अवश्य मिलेगी। जो हमारी आलोचना कर रहे हैं, उनकी भावनाओं का भी मैं आदर करता हूँ। उनकी भावनाओं को मैं भी समझ पाता हूँ। और आलोचना करने का उनका पुरा अधिकार भी है। लेकिन मेरा सभी साथियों से अनरोध है, कि ये वक्त बहुती संवेदंति और भावपल है। पक्ष्में ये भी पक्ष्में हम सब राजनीतिक छिंटा कसी से दूर रहें। इस हमले का देश एक जुठ होकर के मुकाबला कर रहा है। देश एक साथ है, देश का एक ही स्वर है, और यही विश्व में सुनाई देना चाहिए, त्योंकि लड़ाई हम जीतने के लिए लड़ रहे हैं। पूरे विश्व में अलग ठलग पढ़ चुका हमारा पड़ोसी देश। अगर यह समझता है, कि जिस तरह के कृत्य वो कर रहा है, जिस तरह की साजी से रच रहा है, उससे भारत में अस्थिर्ता पैदा करने में सपल हो जाएगा, तो वो ख्वाब हमेशा हमेशा के लिए छोड़ दे, वो कभी यह नहीं कर पाएगा, और नहां कभी यह होने वाला है। इस समय बड़ी आर्थिक ब्यहाली के दोर से गुजर रहे, हमारे पडोसी देश को यह भी लगता है, वो ऐसी तबाही मचा कर भारत को बढ़ाल कर सकता है, उसके यह मन्सूबे भी कभी पूरे होने वाले नहीं है। वक्त ने सिद्ध कर दिया हैं, कि जिस रास्ते पर वो चले हैं, वो तबाही देखते चले हैं, और हमने जो रास्ता अखत्यार किया हैं, वो तरक्की करता चला जा रहा है। एक सो तीस करोड हिंदुस्तानी ऐसी हर साजी ऐसे हर हमले का मुहत तोड़ जवाब देगा।